क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे आल इन वन यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं कौरो ना पैंडेंडमिक जो कि हम सबी है इसी के चलते लिए ऐसे में क pilots के लिएन पर बूरे और वर्ट कुर निमेंक को जड़ा है क्योंकि काफी सारे क्रिकेट एक्सपर्ट्स यह कह रहे थे कि अगर 2020 में IPL शुरू होगा तो वर्लकप कप शुरू होगा इसी के चलते फिल हाल ICC ने अपने T20 वर्लकप को पीछे कर लिया है और आने वाले IPL सीजन को आगे कर दिया है इसका मतलब साफ होता है कि BCCI जीत गई है ICC से ऐसे में दोस्तों आप सभी को बताते हैं कि ICC ने फिलहाल पुस्पॉंट कर दिया गया है अपने आने वाले T20 वर्लकप को जो की तीन साल में एक बार खेला जाता है ऐसे में दोस्तों आपको बतातों सभी क्रिकेट प्रेमिया IPL का इंज़ार कर रहे तो और उनकी सभी की दुआएं रंगीन हो चुकी है क्योंकि दोस्तों आपको बतातों आप सीधे सीधे 26 सेप्टेम्बर से शुरू होने वाला है आने वाला IPL सीजन जो कि सही बात है UAE में खेला जाएगा दोस्तों अगर हम बात करें रूल से रेगलेशन की IPL की तो वो मैचस होंगे एम्टी स्टेडियम में और मैचस खेलने से पहले पूरे खीले टीमों की खिलाडियों को कॉरंटाइन कर दिया गया जाएगा 14 दिनों के दिए ऐसे में ये बात तो साफ है कि पूरे रेस्ट्रिक्शन की साथ खेलना होगा IPL सीजन जाई सी बात है क्राउट के साथ जादा मजा आता था IPL देखने का लेकिन फिलहाल सिच्ट्रिक्शन वैसी नहीं है कोई भी कंट्रि में वैसी सिच्ट्रिक्शन नहीं है कि हम पूरे क्राउट को जमा करकर मैच दिखाएं IPL हो रहा है यही बहुत ही बड़ी बात है गर्व करना चाहिए बी सी सी आई के ओपर जो इस साल IPL के उन्होंने गोशना कर दिया है क्योंकि कई सारे क्रिकेट एक्सपर्ट कह रहे हैं कि इस साल IPL होना नामुंकिन है अगास कर कि भारत में ऐसे में बी सी सी आई ने काफी बोर्ड और बहतरीन डिसिजन लेते वे योई में काफी कम करोना की कैसस हैं इसलिए वहाँ फैसला लिया है IPL घिलाने का ये भी एक काफी बहतरीन फैसला है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इस साल 26 सब्कमबर को ही IPL शुरू हो गया नहीं इसका जब हमें कॉमेंट में जरू बताएं और अगर वीडियो को संगी हो तो इक दिल से लाइक करें और ऐसे ही ग्रेट की खबरों के लिए मज़ें को सब्सक्राइब करें धन्यवाद